डियर स्टूडेंट, ये BA First year के 1st semester geography का प्रीवियस ईयर यानी कि पिछले साल का पूरा का पूरा model paper question paper है। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में आने वाले दिनों में स्टूडेंट की परीक्षा है Geography की और वो BA First year के 1st semester के हैं, तो उनको कंप्लीट वीडियो जरूर देखनी चाहिए। प्रीवियस ईयर से कौन-कौन से क्वेश्चन आपकी परीक्षा इस बार आ सकते हैं, किन के आने की संभावना ज़्यादा है और कौन-कौन परीक्षा में ऐसे क्वेश्चन जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं उनके बारे में जानकारी देंगे। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, वर्ष आपका प्रथम है, सेमेस्टर अभी आपका प्रथम है, प्रीवियस ईयर का Model Paper, सब्जेक्ट आपका Geography यानी कि भूगोल है, प्रश्न पत्र यानी question paper का नाम फिजिकल Geography यानी कि भौतिक भूगोल है। 75 का पूर्णांक होता है, समय 2 या फिर 3 घंटे का मिलता है, लेकिन अब तो 2 ही घंटे का मिलता है। सबसे पहले खंड आ आएंगे जहां पर आपको अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अति लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने से पहले यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दी जाती हैं कि भैया कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, या आपको पढ़ लेना है, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है। आज की इस वीडियो से कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन है जो आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, जिनके आने की संभावना ज़्यादा है, वो क्वेश्चन मैं आपको सिलेक्ट कराऊंगा। क्योंकि भाई सोशोलॉजी में एक सॉरी सोशोलॉजी कह लीजिए, Geography कह लीजिए, कोई भी सब्जेक्ट में भाई एक दो क्वेश्चन तो है नहीं, कम से कम डेढ़ दो सौ क्वेश्चन है, और डेढ़ दो सौ क्वेश्चन तो परीक्षा में आता नहीं है, मुश्किल से 10 से 12-15 क्वेश्चन ही आते हैं। ठीक है, तो डेढ़ दो सौ क्वेश्चन में से कौन से ऐसे क्वेश्चन जो आपकी परीक्षा में आने की संभावना वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, तो ध्यानपूर्वक वीडियो को देखते रहिएगा। पहला क्वेश्चन है कि सौरमंडल को परिभाषित कीजिए, नोट कर लीजिए। इन सभी प्रश्नों का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी जानकारी हम आपको दे देंगे। पहला क्वेश्चन नोट करिए, हमेशा आता है, इस बार भी आएगा सौरमंडल के बारे में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि समप्राय मैदान क्या है, ये को बहुत कम आता है, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। अगला है कि भूसन्नत, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, पिछले वर्ष 2021-22 जैसे सेमेस्टर प्रणाली लागू है, हालांकि सेमेस्टर से पहले वार्षिक प्रणाली थी, मतलब कि साल में एक बार पेपर होता था, लेकिन दो दफे राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है, ठीक है, 2020 में आई है, लेकिन उसमें तो कोरोना था, लेकिन 21 से सेमेस्टर वाइज परीक्षाएं शुरू हो गई हैं, तब से ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है। ठीक है, अगला है कि प्राथमिक चट्टान, प्राथमिक चट्टान भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी नोट कर लीजिए, इस भी प्रश्न के आने की सबसे ज़्यादा संभावना है। ठीक है, जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आपको मैं एनालिसिस पिछले 6 से 7 सालों का एक्सपीरियंस है उसके भी यहाँ पे बता रहा हूँ, क्योंकि मैं पिछले 6 से 7 सालों का Model Paper देख रहा, देख चुका हूँ, देखता रहता हूँ, और मुझे क्वेश्चन के बारे में कौन कौन से ऐसे क्वेश्चन जो बार बार रिपीट हुए हैं वो मैं जब देखता हूँ तो मुझे पता चल जाता है कि हाँ ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा, तो वही मैं आपको बता रहा हूँ। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ओजोन परत, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओजोन परत किसे कहते हैं, ओजोन परत के बारे में पढ़ लेना, और इन सभी का प्रश्न का उत्तर जो कहाँ पर मिलेगा उसकी भी जानकारी हम आपको दे देंगे। अगला क्वेश्चन है कि अश्व अक्षांश क्या है। ठीक है, ये क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो फिर इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। वर्षण, वर्षण भी उसी टाइप का हमेशा नहीं आता, कभी कभार आता है, कभी आता है कभी नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं इसका उत्तर, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। लवणता, ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाने वाला क्वेश्चन, नोट कर लीजिए, लवणता हमेशा आता है, इसका उत्तर आपको जरूर तैयार कर लेना है। ठीक है, महासागरीय निक्षेप, ठीक है, तो महासागरीय फिर का क्वेश्चन तो आएगा, निक्षेप की गारंटी नहीं, लेकिन महासागर और महासागरीय ठीक है, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे महासागर से संबंधित, ठीक है। जैविक अनुक्रम, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए सत्तर प्रतिशत, ठीक है। तो ये रहे अतिलघुत्तरीय के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनके आने की ज़्यादा संभावना है, वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। बाकी अगर आपके पास समय है तो आप जितने भी प्रश्न हैं अतिलघुत्तरीय के, इन सभी का उत्तर तैयार कर सकते हैं, लेकिन जब सबसे ज़्यादा जिनकी संभावना थी आने की अतिलघुत्तरीय प्रश्न की, उनके बारे में मैंने आपको बता दिया। अब आएंगे हम खंडबा की ओर, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे लघु उत्तरीय क्वेश्चन, ठीक है। लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने से पहले भी इसमें कुछ दिशा निर्देश दी जाती हैं, कितने क्वेश्चन करना, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये यहाँ पर लिखा होता है, इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और लघु उत्तरीय का सबसे पहला प्रश्न है कि अभिनव मत के अनुसार पृथ्वी की आंतरिक संरचना का वर्णन कीजिए, यानी कि अभिनव के मतानुसार, अभिनव एक प्रमुख विद्वान है, ठीक है, और इनके अनुसार आपको पृथ्वी की जो आंतरिक यानी कि जो इंटरनल, ठीक है स्ट्रक्चर है उसके बारे में बताना है। हालांकि इतना हटा दीजिए, इतने की गारंटी नहीं, लेकिन इतना आएगा। पृथ्वी की आंतरिक संरचना का वर्णन कीजिए, पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में बताइए, इतना तो आएगा, इतना है, नोट कर लीजिए। अगला कि वेगनर, वेगनर एक प्रमुख विद्वान है और भूगोलवेत्ता हैं। इन्होंने कहा है कि महाद्वीपीय प्रवाह के सिद्धांत के बारे में इन्होंने वर्णन किया है और इनके महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत के बारे में क्वेश्चन आ सकता है, गारंटी नहीं है, तो फिफ्टी फिफ्टी वाला क्वेश्चन है, आ भी सकता नहीं भी आ सकता। अगला कि डेविस के अपरदन चक्र सिद्धांत के इम्पॉर्ट, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। डेविस के अपरदन चक्र के बारे में क्वेश्चन आ सकता है, मतलब कि हंड्रेड परसेंट उम्मीद नहीं, लेकिन ज़्यादातर उम्मीद है कि प्रश्न फंस सकता है, तो इसलिए इसको हम सत्तर प्रतिशत उम्मीद करेंगे कि प्रश्न फंस सकता है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पवन द्वारा यानी कि वायु जो होती है उसके द्वारा निर्मित अपरदनात्मक स्थल कृतियों का वर्णन कीजिए। तो ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आने को उम्मीद नहीं, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। हमारा उद्देश्य यही है कि आपको वो सारे क्वेश्चन बताएं जिनके आने की संभावना ज़्यादा है या फिर बार-बार रिपीट हो रहे हैं। हम आपको वो ऐसे क्वेश्चन नहीं बता रहे हैं जिनके आने की संभावना कम है या फिर बहुत ही कम बार पूछे गए हैं, ठीक है। हम आपको जो ज़्यादा बार प्रश्न पूछे गए जिन्हें जिसकी ज़्यादा आने की संभावना वो आपको रिपीट करा रहे हैं, ठीक है, इस Model Paper के माध्यम से। अगला कि वायुमंडल की संरचना की व्याख्या कीजिए, ठीक है, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट फंसता है, इस बार भी फंसेगा, ठीक है, कॉमन क्वेश्चन है, बार बार हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। ओके, अगला है कि वर्षा के प्रकार यानी कि जो बारिश होती है इनके टाइप भी बताना, ये भी हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है, कई बार रिपीट है, मतलब कि हमेशा लगभग लगभग आता ही है, ठीक है। ओके, नोट कर लिया दोनों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की प्रवाल भित्ति से आप क्या समझते हैं, कितने प्रकार की होती है। प्रवाल भित्ति एक बहुत ही रामबाण क्वेश्चन है। प्रवाल भित्ति फिर क्वेश्चन कभी कभी अति लघु उत्तरीय में भी आ जाता है, ठीक है, कभी कभी लघु उत्तरीय में भी पूछ लिया जाता है, कभी कभी दीर्घ उत्तरीय में भी पूछ लिया जाता है। तो अति लघु उत्तरीय में आएगा ये प्रश्न तो आपको पचास शब्दों में या फिर सौ शब्दों में उत्तर लिखना होता है, वहाँ पर तीन नंबर मिलेंगे। यही अगर लघु उत्तर में आ गया तो यहाँ पर आपको कम से कम दो सौ ढाई सौ शब्दों में उत्तर लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर दीर्घ उत्तर में आ गया तो दस नंबर पक्के हो जाएंगे, दस से बारह नंबर। ओके, अगला प्रश्न है कि जैवमंडल के संगठकों की व्याख्या कीजिए। तो जैवमंडल भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। जैवमंडल आपके फ्लेवर्स में है ही बी ए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में, तो सिंपल सी बात है, प्रश्न उम्मीद है ज़्यादातर कि फंसेगा फंसेगा। इसको भी आप, आप लोग नोट कर सकते हैं, नोट कर लीजिए। उसके बाद आ जाएंगे हम खंडसा की ओर। खंडसा में आपको देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसको आप लोग विस्तृत उत्तरीय भी बोलते हैं, जिनको लॉन्ग टाइप क्वेश्चन बोलते हैं, ठीक है। तो सेम टू सेम इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई है, कितने क्वेश्चन करना है और उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, पूरा डिटेल लिखा है, पढ़ लीजिएगा, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़िएगा। पहला ही क्वेश्चन रामबाण हंड्रेड परसेंट फंसेगा, नोट कर लीजिए। जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ ये कोई मैं ना तो मैं मतलब question paper में बता बनाता हूँ, ना मैं कोई एग्जामिनर हूँ, ना फिर मैं किसी विश्वविद्यालय का काउंसलर हूँ। मैं इस हिसाब से बता रहा हूँ, इस एक्सपीरियंस के, इस बिहाफ के हिसाब से बता रहा हूँ, क्योंकि पिछले छः से सात सालों से हम लगातार वीडियोज़ बना रहे हैं और पिछले छः से सात सालों का हम Model Paper देखे हैं, उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जा रहे हैं, उनको एनालिसिस किया है, उसके हिसाब से बता रहे हैं। तो इसलिए ये क्वेश्चन रामबाण है। भू संतुलन क्या है, इस संदर्भ में एरी एवं प्राट के विचारों का वर्णन कीजिए। एरी और प्रॉट ये प्रमुख विद्वान हैं, इनके अनुसार आपको भूसंतुलन के बारे में लिखना है कि भूसंतुलन के विचार क्या दिए हैं। हालांकि मैं इतना नहीं कहूँगा कि ये इस तरह आएगा, लेकिन मैं इतनी की गारंटी लूँगा। भूसंतुलन क्या है, भूसंतुलन अति लघु दीर्घ उत्तरीय में किसी में भी आ सकता है, रामबाण क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। ओके बाद अगले, उसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला कह रहा है कि नदी के अपरदन एवं निक्षेपण द्वारा निर्मित अवस्थल, अवस्थलाकृतियों की व्याख्या कीजिए। तो नदी के अपरदन से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, नोट कर लीजिए। सत्तर प्रतिशत उम्मीद है प्रश्न फंसेगा, नदियों या फिर नदी के अपरदन से जुड़ा, इसको भी नोट कर लीजिए। उम्मीद ज़्यादा है, प्रश्न क्या नहीं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, तैयार कर सकते हैं। अगला कि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति और उससे संबंधित मौसम की व्याख्या कीजिए। शीतोष्ण कटिबंधीय से जुड़ा क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ मेरे हिसाब से, तो इसको भी आपको नोट कर लेना है। एक महत्वपूर्ण और 99% उम्मीद है प्रश्न की फंस जाएगा, ठीक है, नोट कर लीजिए इसको भी। इनका उत्तर कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी जानकारी भी हम आपको दे देंगे, ठीक है, नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है कि महासागरीय धाराओं की उत्पत्ति की व्याख्या कीजिए, ठीक है, और व्याख्या करने के साथ साथ आपको अटलांटिक महासागर की जलधाराओं का उल्लेख करना है। यानी कि महासागर से संबंधित जितने भी प्रश्न हो सकते हैं वो आपको तैयार कर लेना है, क्योंकि महासागर से जुड़े ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाएंगे आपके फर्स्ट सेमेस्टर में Geography के, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा, तो नोट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। मतलब कि हंड्रेड परसेंट तो उम्मीद है, लेकिन ये मान के चलिए कि नब्बे परसेंट तो उम्मीद है कि आएगा ही आएगा, दस परसेंट कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन फंसेगा। महासागर से जुड़ा कोई ना कोई क्वेश्चन फंसेगा जरूर। आपका जो मेहनत है अगर उत्तर तैयार करेंगे तो व्यर्थ नहीं जाएगी, ठीक है। तो इसी तरह का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा। मैं इतना गारंटी के साथ ज़रूर कह सकता हूं कि जो जो मैंने प्रश्न बताए हैं, अगर आप इनका उत्तर अच्छे से तैयार कर लेंगे तो ये आपको जो पचहत्तर नंबर का पेपर होता है, कितने नंबर का होता है, पचहत्तर नंबर का पेपर होता है। तो सिर्फ और सिर्फ इस मॉडल पेपर की मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ इस मॉडल पेपर से आपको कम से कम की बात कर रहा हूँ मैं, कम से कम बीस से तीस नंबर की हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। बीस से तीस नंबर के जो प्रश्न है वो सिर्फ और सिर्फ इस मॉडल पेपर से आपकी परीक्षा में आएंगे, ये मैं मोहर लगा के बोल सकता हूँ, ठीक है। और आपके पास टाइम है तो इन सभी प्रश्न के उत्तर तैयार कर सकते हैं जितने भी मॉडल पेपर में दिए गए। और हाँ, आपके लिए हम क्वेश्चन आंसर वाले भी वीडियोज अपलोड कर रहे हैं, तो उसमें क्वेश्चन भी होगा, उसका उत्तर भी होगा। ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो डेली क्लासेस ज्वाइन करिए, विधिवत तरीके से आपके एग्जाम की तैयारी कराई जाती है। और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे वीडियो का। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।